आनन्द की परिभासा तो धागवत में बड़ी विचत रूप में वरनित है। आनन्द का मतलब क्या है। कुछ लोग भोजन करते हैं और पूछे कैसा लगा बहुत आनन्द आया। एर कंडिशन कमरे में सुबेर उठें कैसा लगा बहुत आनन्द आया। यह आनन्द की परिभाशा नहीं है। अरवों की संपदा हमने प्राप्त कर ली उससे सुख प्राप्त होगा आनन्द नहीं। बहुत सुविधाओं से हमने युक्त जीवन जी दिया। उससे हमें सुविधा और सुख मिलेगा आनन्द नहीं। क्योंक्य आनंद तो सिवाए गुविंद के दूसरा कोई होता ही नहीं है आनन्द तु使ն प्रच्वियु हैं आपने देखा होगा भागवत की कथाइं जब होती है तो चतुर्द डिसरी कृष्ण जन्मोर सभ्षंवन आते हैं चतुर्द डिवस तो कृष्ण जन्मोर सभ्षंवन लोग जया बोलते हैं नंद घर आनन्द भयो जैकनिया लाल की अबदघर आनंद भयो जैराजा राम की नंदघर आनंद भयो जैकनिया लाल की नंदघर कृष्ण भयो जैकनिया लाल की नहीं नंदघर गोविंद भयो जैकनिया लाल की नहीं नंदघर आनंद भयो क्योंकि आनंद स्वेम कृष्ण है आनन्द स्वेम राम है जो आनन्द सिंद सुख रासी सीकर तेप्रई लोक सुपासी सो सुखधाम राम असनाम जो आनन्द का सिंदू है जिसके आनन्द की सिंदू की बिंदू भी किसी को प्राप्त हो जाए तो पूरा विस्ट प्रपंच आराम विराम और विस्राम का नुभब करता है इसलिए राम ही आनंद है, कृष्ण ही आनंद है तो सत्वी स्री कृष्ण, चित्वी स्री कृष्ण और आनंद भी स्री कृष्ण एक और बाद दुनिया की हर चीज़ को आप पलट सकते हैं सुख का उल्टा तो दुख होता है अरालत्री का उल्टा दिन होता है प्रकास का उल्टा अंदकार होता है गोरे का उल्टा काला होता है बिद्वान का उल्टा मुर्ख होता है लेकिन आनंद का उल्टा कभी कुछ होता है आनंद का उल्टा कभी कुछ कर सकते हैं एक सब्सक्राइब बोले आनंद का उल्टा भी होता है महराज मिनका क्या होता है बोले आनंद का उल्टा होता है निरानंद मैंने का निरा तो तुमने अपनी तरफ से लगा लिया आनंद जैसे कितने साई है और निरा तो हमने जोड़ दिया न जी आनंद जैसे कितने साई अब उसको निरानंद बोल दो चाहा परमानंद बोल दो चाहा ब्रमानंद बोल जो चाहा बिस आनंद बोल दो उसके पहले निरा लगाओ चाया परम लगाओ चाया बिस लगाओ चाया ब्रम्ह लगाओ लेकिन आनंद को आप रखनी सकते आनंद को बदला जा नहीं सकता क्योंकि आनंद सत्य है और वो त्रिकाला वाधित सत्य है आदिम अध्यान पसत्यां उसकों बदल कर सकतें तो सत्वी सरी कृष्टन हैं चित्वी सरी कृष्टन हैं और आनंद भी सरी कृष्टन है बिश्रोत पत्याद है तबे बुजरासा मुस्कुराता है स्रश्टी का स्रजनव हो जाता है वो जरासा गंभीर होता है स्रश्टी का पालन हो जाता है और वो भ्रगटी को जरासी टेड़ी कर लेता है प्रलेंकाली समुद्र में सब डूब जाते है तो विश्योत पत्याद हे तबे विश्य की उत्पत्ती पालन और लेका हे तु भी तो एकमात्र गोविंद है तापत रेविनाशाया तीनों प्रखार के तापों को निश्ट करने की जिनके नामों में शक्ती है तीनों ताप आध्यात्मिक ताप हो चाहे आध्य दैविक ताप हो चाहे आध्य भौतिक ताप हो कोई भी ताप गोविंद के नाम के सामने रुखतों नहीं पाता है तो तापत रेविनाशाया दैविक दैविक भौतिक तापा राम राज्य काहू नहीं व्यापा गोविंद की सन्य धी परमात्मा राम की सन्य धी तीनों तापों को विनिष्ट करती है तापत रई मेना शाय ऐसे स्री कृष्णाय वयम नुमहा स्री कृष्ण को हम प्रणाम करते हैं वयम्नमह माने मैं नहीं या केवल एक नहीं हम सम मिलकर उनको प्रणाम करते हैं क्योंकि भागवत के पुझ्जी आचार्द हैं भगवान शकुदे उसामी झाल झाल